सावन में इन उपाय से करें भगवान शिव को प्रसन्न, मिलेगी जीवन में सफलता। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से। शिव जी एक ऐसे भगवान माने जाते हैं जो अपने भक्तों से जल्द ही प्रसन्न हो जाते हैं। जैसा कि इनके नाम भोलेनाथ से ही पता चलता है, भगवान शिव को मनाना बहुत आसान होता है। जहां एक तरफ सावन मास शुरू हो चुका है तो वही यह महीना भगवान शिव को प्रसन्न करने के लिए महत्वपूर्ण महीना माना जाता है। इन दिनों आप भगवान शिव को प्रसन्न कर सकते हैं। बता दें कि सावन हिंदू कैलेंडर में पांचवा महीना होता है जो शिव भक्तों द्वारा मनाया जाता है। पूरे महीने उपवास और पूजा अर्चना करने वाले सावन को अत्यंत शुभ माना जाता है। अगर आपके मन में भी यह सवाल है कि कैसे करें शिव जी को प्रसन्न, तो सावन के दिन आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण होते हैं। इन दिनों आप भगवान शिव की पूजा कर उन्हें प्रसन्न कर सकते हैं। दोस्तों, सावन का सबसे महत्वपूर्ण हिस्सा हिस्सा सोमवार व्रत है। सोमवार का व्रत पूर्ण रूप से शिव को समर्पित है। इससे जुड़ी कहानी भी है एक, जो कि मैं अभी आपको बता रही हूँ। समुद्र मंथन के बाद समुद्र से कई कीमती रत्न निकले थे। जो निकला वह विष था, जिसे भगवान शिव ने निगल लिया। माता पार्वती अपने पति की रक्षा के लिए माता पार्वती ने जहर को शिव जी के शरीर में प्रवेश करने से रोकने के लिए तुरंत उनकी गर्दन पकड़ ली। इसके परिणाम स्वरूप शिव का कंठ नीला हो गया। तो दोस्तों, अब जान लेते हैं सावन के महीने का महत्व। ऐसा माना जाता है कि सावन के महीने में भगवान शिव पृथ्वी पर अवतरित होते हैं और पृथ्वी का वातावरण शिव भक्ति और शिव की भक्ति से गूंज उठता है। ऐसी मान्यता है कि सावन के माह में भगवान शिव की भक्ति करने से शिव जल्दी प्रसन्न हो जाते हैं और हमारे दुखों का अंत भी करते हैं। इस महीने में भगवान शिव के मंदिरों में भक्तों की भीड़ लग जाती है और भक्त बड़े प्रेम भाव से भगवान शिव की पूजा अर्चना करते नजर आते हैं। शिव पुराण के अनुसार देवों के देव महादेव को प्रसन्न करना बेहद आसान माना जाता है। ऐसी मान्यता है कि भगवान भोलेनाथ अपने नाम की तरह ही बेहद भोले और सरल हैं, इसलिए उनको प्रसन्न करना बिल्कुल ही आसान है। तो चलिए जानते हैं कैसे करें शिव जी को प्रसन्न। सबसे पहले आप शिवलिंग पर बेलपत्र चढ़ाएं। भगवान शिव को बेलपत्र बेहद प्रिय और पसंद होता है, इसलिए शिव जी को प्रसन्न करने के लिए आप पूजा करते समय शिवलिंग पर बेलपत्र को अवश्य चढ़ाएं।
इस बात का ध्यान रखें कि बेलपत्र पर ज़्यादा धारियाँ न हो, यह तीन से ग्यारह दलों का होना चाहिए। ऐसा माना जाता है कि भगवान शिव पर बेलपत्र चढ़ाने से व्यक्ति को बड़े से बड़े रोगों से छुटकारा मिल जाता है, साथ ही उनका वैवाहिक जीवन में खुशहाली बनी रहती है और सभी तरह की परेशानियों से मुक्ति मिल जाती है। दूसरा, जल और दूध से अभिषेक करें। ज्योतिष शास्त्रों के अनुसार शिवलिंग पर दूध और जल से अभिषेक करने पर व्यक्ति के मानसिक और शारीरिक दोनों तरह के कष्टों से छुटकारा मिलता है। दोस्तों, बता दें कि ऐसे माना जाता है कि यदि जातक नियमित रूप से शिवलिंग पर अब जल अभिषेक करता है तो उसका दुर्भाग्य भी भगवान शिव सौभाग्य में बदल देते हैं। इसलिए यदि आपको भगवान भोलेनाथ की विशेष कृपा पाना, पाने चाहते हैं तो हर रोज शिवलिंग पर दूध और जल से अभिषेक अवश्य करें। तीसरा, शिवलिंग पर अक्षत चढ़ाएँ। हिंदू धर्म में ऐसी मान्यता है कि सिर्फ चावल के चार दानों से भगवान भोलेनाथ को प्रसन्न किया जा सकता है। इसलिए भगवान शिव की पूजा करते समय शिवलिंग पर अक्षत यानी साबुत चावल अवश्य चढ़ाना चाहिए। लेकिन इस बात का विशेष ध्यान रखें कि चावल साफ और इसके टुकड़े नहीं होने चाहिए। ऐसा ऐसा माना जाता है कि अखंडित अक्षत की तरह ही भगवान शिव प्रसन्न होकर भगत को धन दौलत, पद प्रतिष्ठा प्रदान करते हैं। चौथा, भगवान शिव को धतूरा जरूर अर्पित करें। भगवान भोलेनाथ को धतूरा बहुत प्रिय होता है, इसलिए शिव जी की पूजा करते समय धतूरा अवश्य चढ़ाएं। ऐसा करने से भगवान शिव प्रसन्न होकर भगत की सभी मनोकामनाएं पूर्ण करते हैं। अब जान लेते हैं कि ज्योतिष के अनुसार सावन सोमवार व्रत करने के कुछ नियम। आप सोमवार का उपवास रखकर भी भगवान शिव को प्रसन्न कर सकते हैं। ज्योतिष के अनुसार सावन के महीने में व्रत रख रखने दौरान कुछ खास रस्मों का पालन करना चाहिए, जो कि आगे मैं आपको बता रही हूँ, इसलिए इस वीडियो में अंत तक बने। जो व्यक्ति व्रत रख रखने जा रहा है उसे प्रातःकाल जल्दी उठकर स्नान कर लेना चाहिए, जिसके जिससे उसका शरीर पूर्ण रूप से शुद्ध हो जाए। जातक को शिव मंदिर में शिवलिंग पर दूध अवश्य चढ़ाना चाहिए।
महादेव की पूजा करने के लिए पूजा स्थल को ठीक से साफ करना चाहिए। पूरे मन और समर्पण से व्रत रखने वालों को व्रत के दौरान महादेव की भक्ति में डूब जाने की शपथ भी लेनी चाहिए। इस दौरान दिन में दो बार भगवान शिव की पूजा की जाती है। पहली पूजा सुबह जल्दी करनी चाहिए, जबकि दूसरी पूजा सूर्यास्त के बाद करनी चाहिए। पूजा के लिए जिन जिंजेली के तेल का दीपक जलाया जाता है और भगवान शिव को फूल अर्पित किए जाते हैं। मंत्रों का जाप भी किया जाता है और महादेव को मेवा, पंचामृत, नारियल, पान आदि का भोग भी लगाया जाता है। सोलह सोमवार व्रत कथा सावन का पाठ करना चाहिए। इस व्रत कथा में महादेव के जीवन का वर्णन किया गया है। पूजा समाप्त होते ही परिवार के सदस्यों को प्रसाद देना चाहिए। शाम की पूजा के पश्चात व्रत को खोला जा सकता है और सामान्य भोजन भी किया जा सकता है। आपको मंत्रों का जाप भी अवश्य करना चाहिए। अब जान लेते हैं कि सावन के सोमवार व्रत कौन-कौन कर सकता है। सावन सोमवार का व्रत अविवाहित महिलाएँ सुखी और आनंदमय वैवाहिक जीवन के लिए व्रत रख सकती हैं। अविवाहित महिला भी अच्छे पति की प्राप्ति की इच्छा और सुखमय वैवाहिक जीवन के लिए यह व्रत रख सकती हैं। ऐसी मान्यता है कि जो कोई भी विश्वास और भक्ति के साथ इस व्रत को रखता है तो उसे स्वयं महादेव का आशीर्वाद प्राप्त होता है।